आज हम पढ़ेंगे हिंदी grammar का एक नया टॉपिक that is case मतलब कारक, ठीक है? सबसे पहले अपन देखेंगे कि डेफिनेशन कारक का क्या है। वाक्य में संज्ञा तथा सर्वनाम का संबंध जोड़ने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? कारक कहलाते हैं okay now we have eight types of karak। First is our कर्ता। कर्ता that means क्रिया को करने वाला, और इसका जो एग्जाम्पल है, जो चिन्ह है, वो हो जाएगा ने मतलब आ, राम ने खाना खाया, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ कर्म। कर्म जिस पर क्रिया का फल पड़े, और इसका चिन्ह हो जाएगा को। एग्जाम्पल अगर देखा जाए तो हो जाएगा मैं मैं सीता को पढ़ाता हूँ, लाइक this okay now third is our करण। जिस साधन से क्रिया की जाए, जिस साधन से क्रिया की जाए उसे हम करण कारक कहते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल मैंने पेन से लिखा, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ संप्रदान दैट इज़ डेटिव ओके, जिसके लिए कुछ किया जाए। एग्जाम्पल चिन्ह इसका है के लिए, तो मैं गरीबों को आ, खाना देती हूँ, ठीक है। एंड फिफ्थ इज़ आवर अपादान दैट मीन्स जिसमें अलगाव हो, मतलब जिसमें डिफ्रेंशिएशन हो, जो अलग हो, जैसे पेड़ से पत्ता गिरता है। नेक्स्ट इज़ आवर संबंध। संबंध को सूचित करने वाला, दैट मीन्स वह मेरी बहन है, वह राम का भाई है, है ना। तो ये सारे एग्जाम्पल किसके हो जाएंगे? संबंध कारक के। नाउ सेवेंथ इज अधिकरण दैट इज लोकेटिव, जो क्रिया का आधार हो। एग्जाम्पल में पर, ठीक है। अगर एक सेंटेंस में देखते हैं अपन तो क्या हो जाएगा, आ, मेज पर आ, किताबें रखी हुई है, okay. And last is our संबोधन मीन्स वोकेटिव, राइट, जिससे पुकारा जाए। एग्जाम चिन्ह हो जाएगा आपका हे और अरे, जैसे अपन कहते हैं ना, हे भगवान मेरी रक्षा करो, and so on. Thank you.